आप देख रहे हैं भुझपुर दर्शन न्यूज खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वेल ला आइकॉन को दबाई न्यूज को देखने के लिए तुम मुझे यूँ भूला ना पाओगे यह फनकार है विश्व भिख्या मुहम्मद रफी सहब के जिसे गाकर सुनाया मुहम्मद रफी सहब के सुपुत्र शाहिद रफी जी ने जी हाँ मैं हूँ रञजना और हमारे चैनल से खास बात्चित की साहिद रफी जी ने हम हाजिरे कार्टकरम ने दर्सकों आपका श्वागत है दर्सकों जीसा कि आप जानते हैं कि प्रति दिन एक नए महिमान से मिलते हैं और आप अपने दिल की बातों को जनकारी देने के लिए हमारे साथ हैं दुन्या के जाने माने पहचाने जिनका नाम ही काफी है ओ है हमारे आदरनिये पूजनिये श्वर्गे मुहम्मद रफी साहब के शुकुत्र मुहम्मद साहिद रफी साहब मैं अपने भौश्पूर वासियों की और से, भौश्पूर दरस्थन के सभी दर्शपू की और से, बिहार वासियों की और से, शाहिद रफी कहते हैं, मुझे अगले जन्में भी यही माबात मिले कितना कुछ अंतर आपने देखा, जीवन के कई दसक आपने बिदाया, क्या अंतर आपने माशुस किया है। महसुस तो नहीं ही बता सकता हूं कि मतलब मैं तो कुपरवाले का शुकर गुजार हो और से वाकि मिश कि बहुत बहुत मतलब ऐसा है कि कुपरवाले का मैं इतना शुकर गुजार हो गो इस खांदान में पहدا किया, सबसे पहले। और दुस्री बात ये कि जैसे लोग बुलते हैं कि दुस्रा जनम है दुस्रा जनम होता है यह सब तो मैं यही चाहूंगा कि मतलब मेरे अगले जनम में भी यही माबाब मुझे मिले तो अब आप यह सोच सकते हैं मतलब कि जब से मेरे वालत गए इस दुनिया को छोड़के गए एक बात में बता हम आपको कि जब अपने वो हैरात थे जब वो जिन्दा थे तो हम कभी उनको यह नहीं देखें कि वो बहुत बड़े सिंगर हैं या बहुत बड़े आदमी हैं क् कि हम उनकी ऑलाद थे ऑलाद के नाते हम यह सोचते हैं वो मेरा बाप है वो मेरे पिता हैं तो हम वो नजर से देखते थे हमको एक पिता की नजर से कोई ऐसे नहीं कि मतलब बहुत बड़ा इंसान है या बहुत बड़े गाय के ने हम कभी नहीं सोची नहीं यह हमारे को सोच कब आई जब वो दुनिया छोड़ दिए गया तब मुझे इसास हो मुझे नी मेरे खानदान में इसास हुआ कि मेरा मेरा बाब इतना बड़ा इनसान है इतना बड़ा अदमी है और आज तक आज तक जो मैं देखाँ इंडर्स्ट्री के अंदर और दुनिया भर में कि जो फैन फॉलिएंग जो रफी साहब की है मैं समझतों आज तक किसी की नहीं हुई है क्योंकि आज नियली 42 सालों के 42 यहस लेकिन फिर भी उनकी फैन फॉलिंग दिन पर दिन बढ़ते जा रही है ना की कम होई लोग इनसान अपने आदमी जब गुजर जाता है जब दुनिया छोड़ जाता है तो हफ़ते भर में या मैने भर में बूल जाता है वो भरे अपना बाप क्यों नहों लेकिन रफी साथ एक ऐसे इंसान थे कि दुनिया भर में ऐसा नाम छोड़के गए कि कोई भूला ही नहीं पाता क्योंकि उस सब के दिल में बसे बाएं उनका ऐसा है कि वो अच्छे गायक तो थे ही थे बहुत बड़े गायक थे और बहुत अच्छे गायक थे उनकी कंपरेसर में मैं समझता हूँ कोई नहीं है उसके साथ साथ वो बड़े बड़े अच्छे इंसान थे बहुत यच्छे इंसान थे बहुत अच्छे पिता थे बहुत अच्छे इंसान थे मतलब उससे पिता नहीं लेकिन मैं समझता हूँ कि दुन्या में कोई इससे इंसान नहीं होगा और खायेगा कि मैं रफिसाब में मेरे लिए मतलब गलत जो है मैं नेगिनिव पॉइंट से बात कर रहा हूँ कि कोई इंसान इंडस्ट्री में हो या बहार हो कि रफिसाब में कुछ भी ऐसा मुझे नेगिटिवनिस ने बात किये कभी नहीं तो आज भी हम घर में बैठे रहते हैं तो ऐसे लगता है कि जैसे हमारे अबबा वज़र ने तो हमारे अबबा गयवें रिकॉर्डिंग में और शाम दका गाएंगे कि लोड़ कराएंगे हम लोगे साथ बैठेंगे बात ही करेंगे आज भी ऐसा महसुस होता है आज भी गाने लगते हैं आज वक्ति यकीन करें अफम लगाईए शाम के वक्त उपर के टाइम पर कभी अपना गाने पूर अपना कम से कम एक घंटा चलता है और अबा की गाने सु कि लगाता है कि सुनगे या सिडी पर सुन लिये या पेंडराइब पर सब्सुन लिये यह सब अपना जो चल रहा है देखिए उसके बावजू धरीडियो पर भी चल रहा है तो हर इंसान के दिल में बसे भाए तो इको बहुत बहुत अच्छी बात कहा कि रशी शाहफ को को कोई भुलाने सकते हैं, जब तक यह धर्ती और आस्मान रहेगा, तब तक रफिश सहाब का इस धर्ती पर नाम रहेगा, बिश्व में नाम रहेगा, रफिश सहाब का कोई भुलाने सकता है, और जैसे जैसे और ज्यादा पूराना होता जा रहा है, तक रफिश सहाब के गाने और ताजह होती जा रहिए न्या होती जारी भारत रतन के मुताज वो है जो अपने आइडेंटिटिटी के बारे में डरते हैं कि मेरी आइडेंटिटी खतम हो जाएगी आज कितने साल हुए अब बाबो फोर्टिटू यूर्स ओर है आप याद करते हूं जी जी तो क्यों है याद करते हो यो रतन है ठीक है ना तो वह विश्वक रतन विश्वक के मतलब आप जान दे यूनिवर्स यह तो भारत की बात के रहा है रफिज आप तो यूनिवर्स के रतन मैं वीज तो यह नहीं रख है दो बना में उनको बता रहु है, यह स्कुलिख नहीे। वो इतने बड़ इंसाम थे पहले के लोग लगन और मेहनत से कारी किया करते थे पर आज के लोग पैसे के पीछे भागते हैं एक बात चाहिए अव हमारे डर्सक आपसे सुचे में डर्सक आपसे सोचे में जानकारी यह नहीं हमारे प्रिवार से बार बार चाहां इंगे कि आप जनम ऴें जिसके हमारे दर्सक्राम warmer का वका हैं गाते हैं उसकी वज़ यह हैं कि उस जमाने में गानी लिखने वाले लिलिसस जिसको के ते हम लोग वह अफिक्र अलग होते थे हैं मुजिक डिरेक्टर अलग होते थे Allah का मतलब मेरा क्या किने था इən मतलब है उनकी लगन उनका sacrifice तो वो एक एक गाने को कबھی उपना हफते हफते लग जाते थे सदी सिर्प यसल में कभी-कभी महीने लग जाते थे एक काने को इपना गयसल की बात करना हूं तो वो हमेशा अपने उन्हों ने मार्ट रफिजाग मी तो नहीं बात कर रहा हूँ, मैं ओर अवरॉल बात कर रहा हुआ हूँ के उसलिप वो लगन थी वो एच्छा थी वो डेडिकेशन जिसको केह दें तो था आज के तारीख में बहुत कमरशिल होगया है बहुत कमर्शा नों कि ऐसा हुगया है कि मैं जो जलू करो छोड़ हो खंब गाना खटम करें और ऐसे दो मिनिक लूगा उसक्त उलुक पैसों की आहित नहीं देते थे पैसो क्या हमें नहीं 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 अच्छा अब हमारे अब हमें यह भी बात थी कि बोते थे अपनों बच्छों को जिए सिखाते थे एक बाद रहा देखना कभी पैसों के पीछे मत भागो अपने आप को ऐसा बना लो कि पैसा तुम्हारे पीछे भागे तो उस हिसाब से आप ये सोच सकते हैं कि इस जमाने में लोगों की सोच क्या थी कि पैसों के लिए कुछ नहीं पहला अपनी जद्द्द्द्द्द्द्धいきます करम यह समाल़ों अपना वर्क समाल़ों उसके बात जो करना है उसके बात जो और आग करे आखिसा क्यों करें और का ten छाहिए शाहिद रफिश वहाई कि और आठी यहां कि हमारे रफिश शाहब पूरिया कि हम कुछ बात कर रहें थी भोजपूर जिलाम में आप आए हुए हैं रफिश शाहब ने भोजपूरी में भी गाने बहुत गाये हैं जल्दी जल्दी चलो रहे कहा रहा जी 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 बहुत लग गाएं गया है तो भोई पूरी में जो संगीत आजकल हो रही है या पहले भी थी इस तंदर में आप क्या रहे है फिर मैं वही कहूंगा कि मतलब जो लगन जो डेडिकेशन जो था गानों में लाइटिंग में और मुजिक में आज के तारीक पर मैं समझता हो कि मुजिक इतना लाउड हो गया है लोगों को यह नहीं पता चल रहा है कि गाना क्या चल रहा है आप सुझे गाना क्या चल रहा है लिरिक्स क्या है कुछ समझ में नहीं आता है मुजिक बहुत लाउड हो गई उस जमाने में मु क्योंग गाते थे तो ऐसा गाते थे लोग सामने समझा रहे हो बता रहे हुए यह होता था आज पता ही निचलता कि गाना आया घया खे गाता गाना आया और गया है मुहम्मद रफी बिज़कल इंस्ट्यूट काफी काले कर रहा है जिसका लाव कलाकारों को मिल रहा है एक बात आता है शाहिज साहब कि रफी शाहब तो हमारे पिश्व के जाने माने जिसके धरोहर नाम ही काफी है तो क्या उनके नाम पर आपके द्वारा या कुछ इस प्रकार का फिल्म या डॉक्मेंटरी फिल्म का की नया प्रिडी जो हो वो कुछ और ज्यादा जाने समझे रफी शाह के बारे में देखिए बेने मैं आपको इक बात बता हूँ जिसका नाम है महमध रफी मुजिकल इंस्ट्थ्यूट करीबे के नहीं को आ रहा हुँ जिसमें उस इंस्ट्थ्यूट में बच्चों को सिखाए जाता है बच्चे भी हो बड़े भी हो बुरे भी हो गाना सिखाते हैं गाने के साथ-च्छत हम लोग इंस्टूमेंस भी सिखार रहे हैं हमाइए अपना अच्छ अपना भुनी अपना सिखार से तो उनकी legacy चालू हो है ये नहीं के मतलब लेगसी बंद कर कि चालू है रफी साहिब की मुहम्मद रफी मुजिकल इंसिट्यूट चाल हुए और माशालोब बहुत अच्छा चल रहा है बहुत अच्छा चल रहा है और काफी जगाओं से भाहर से भी स्टुडेंस आ रहे हैं कि हमको सीखना है तो वह सब चल रहा है बहुत कुछ कार्ज हो रही है जारी है बिल्कुल और मैं अभी अपने कुछ और अपना करूं अलेकर वह मैं अभी आप नाउस्ति पर्दे के पीछे ही रखना चाहते हैं यह प्रकुल अभी करते हैं कलाकारों को मैहनत करनी चाहिए फल की चीनता नहीं लेकिन जो जूनियर कलाकार हैं यहाँ साथ उन चे लिए आप क्या जागते हैं मैं तो बस यह क्रहूंगा उन्हों के सिर्थ के खुब महनत करें मन लगा कि इतना काम करें यह नहीं के मतलब नहीं में जल्दी काम करें पजली कोई इंसान मार की पेट से सुपस्टा नहीं बनता है वो अपनी महनत से और अपनी तर्दी है तो मैं यह भुलू हगा कि महनत करें कभी नळी फल मिलेगा दनी करते रहें फ्ल की चिंता ना करें कहना है साईभ रफी Carni Abka कि आप फ्ल की चिंता पहले मत किरें पहले लेवर करें परिश्थरम करें फ्ल जरूर मिलेगी मुझे तो सिर्फ यही कहना है जनम जनम का साथ है तुम्हारा हमारा हमारा तुम्हारा तुम्मुझे यूँ भुला न पाऊगे हाँ तुम्मुझे यूँ जब कभी भी सुनोगे गीत मेरे संग संग तुम भी गुन गुना होगे हाँ तुम्मुझे यूँ संग भापो बहुत भुर्तों की औरसे सरी दर्सकों की औरसे आपको बहुत बहुत बहाई एक इा Boss परहए आए प्ही्मुझे अक उमेद horse के साथ Βौचपूर वासी भीहार वासी जब कभी भी आपको यादा करें को मुझे प्हौक बहुत भीयार वासी स्विए सभी दर्सकों की और से, सभी पुरे भी हारवासियों की और से, देशवासियों की और से, आपको बहुत-बहुत बढ़ाई सुपका। यह बहुत बश्यूदिया, तैंक्य। मित्रों, फिर मिलेंगे नए काज़परम के साथ। आप मुझे आगया दे, नमस्कार। आप देख रहे हैं घुचकोर दर्शन नीज, खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाई नीज को देखने के लिए